आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप व्हाट्सएप पर किसी को कोई फ़ोटो वीडियो सेंड कर रहे हैं या फिर अपना व्हाट्सएप स्टेटस लगा रहे हैं और यहाँ पर आपको इस टाइप से कैमरा ओपन करने पर शो होता है, तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर आपको इसके लिए व्हाट्सएप से बाहर आना है और अपने फ़ोन में ओपन करना है सेटिंग्स को। अपने फ़ोन की सेटिंग्स में आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप मैनेजर या फिर ऐप मैनेजमेंट या फिर मैनेज एप्लीकेशन के नाम से। तो यहाँ पर आपके फ़ोन में अलग नाम से हो सकता है, आप सेटिंग्स में सर्च कर सकते हैं ऐप मैनेजर या फिर ऐप मैनेजमेंट के नाम से, तो मैनेज एप्लीकेशन के नाम से भी हो सकता है। हमारे फ़ोन में मोर सेटिंग्स में हमें ये ऑप्शन दे रखा है, तो ऐप मैनेजर पर आप क्लिक करिए, अपने फ़ोन के ऐप मैनेजर को आप सर्च करके उसे ओपन कर लीजिए। यहाँ पर उसके बाद आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशन आपको शो हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप नीचे स्क्रॉल करिए और नीचे की तरफ आपको मिल जाएगा व्हाट्सअप। व्हाट्सअप पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा फोर्स स्टॉप। फोर्स स्टॉप पर क्लिक करके ओके करिए। उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा नीचे परमिशंस, तो इस पर क्लिक करिए और आपको यहाँ पर कैमरा की एक परमिशन मिलेगी, तो आप इसे ऑन कर दीजिए। यहाँ पर आप सारी परमिशन ऑन कर सकते हैं, तो जैसे कि हम कर देते हैं, लेकिन आपको कैमरा की परमिशन को ज़रूर ऑन कर देना है। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, अब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इस टाइप से आप ये प्रॉब्लम ठीक कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है तो यहाँ पर आप इस टाइप से भी इसे ठीक कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपको ये ऑप्शन शो होता है तो कंटिन्यू करिए, यहाँ पर अलाउ कर दीजिए और इस टाइप से भी आप कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके फ़ोन में इस मेथड से नहीं होता है तो आप फर्स्ट मेथड यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।